हेलो इस्ट्वेंस स्वागत है आप सभी का UK Classes YouTube चैनल पर मैं हूँ उमेश और आज हम लोग करेंगे क्लास 10th का मायथ NCRT CBSE Exercise 1.4 लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक लाइन बोलना चाहेंगे जो प्रशनली मुझे बहुत ही मोटिवेट करता है साथ आपको भी मोटिवेट कर लाइन यह है कि माना की अंधेरा घाना है माना की अंधेरा घाना है लेकिन दिया जलाना कहां मना है मेरे प्यारे स्ट्वेंस अगर आपके लाइफ में आपके मंजिल को पाने के रास्ते में कोई चीज अगर समस्या बन करके खड़ी हो रही है बाधा बन करके खड़ी हो रह से और आप खुद खड़े हो जाए उन सारे समस्याओं को उन सारे बद्धाओं को पार करके अपने मनजिल तक पहुचने के लिए क्योंकि जिन्दगी तो जिना हर हाल में है क्योंकि जिन्दगी से मुह नहीं मोड़ा जा सकता है तो क्यों नहीं प्रुशार्थ करकि करें एकदम कम से कम समय में और बिल्कुल अच्छे तरह से आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि मैंने बहुत ही बहतरीन तरीके से डिजाइन किया हैं इसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की बिल्कुल जोरत नहीं पड़ेगी यह हमारी कारेंटी है मतलब कि बिना लंबा भाग किये हुए आप तो भाग करते हैं ना जैसे कोई भी डिजिट से आगया उसको भाग करेंगे तब तो अंसर बता पाएंगे लेकिन यह बोल रहा है कि बिना लंबा भाग किये इस्टेट वएधर देभ भाग दिए वर हिसे कां जो हải है तर्मिठ फिरमीनेटिंग भिदिह appelle एक saràे इंगे और कॉनन टर निभीटिंग रրिपीटिंग यह आपको बताना है तो फर्स्ट ऑफ हॉल हम अहां पर एक चीज समझेंगे वो यह है कि terminating decimal expression क्या होता है expansion क्या होता है और non-terminating repeating क्या होता है चलिए इसको मैंने यहाँ पर rough के लिए थोड़ा सा आपको समझा देते हैं क्योंकि इस terms को और इस words को जब तक आप नहीं समझेंगे आप तैमानिये कि questions नहीं बनेगा देखेंगे समझ में आ terminating हो गया और यह non terminating suppose कर यह कि एक संख्या हम यहाँ पर लेते हैं ठीक है 2 by 5 तो इसका मतलब क्या है यह 5 से हमको भाग देना है 2 को तो 5 का table पढ़ है किता बार में 2 आएगा नहीं आएगा ना तो 0 देखेंगे तो इस पर 0 आ जाएगा और 5 फोर्जा 20 that means यह पूरा-पूरा कट गया तो इसका जो है इसका आंसर हमारा आएगा 0.4 0.4 और यह पूरा कट गया that means यहाँ पर जो remainder आया हमारा वह 00 हो गया ठीक है पूरा-पूरा यह कट गया इसलिए हम कहेंगे कि 2 by 5 जो हमारा तर्मिनेट हो गया क्या हो गयाfather opinet हो गयए एक और ढीजिट हम लेते हैं जैसे में को वनवाई 3 को हमने ले लिया को हम eer het तो यह जो point देंगे तो इस पर एक 0 चला आएगा ठीक है 3 का table पड़िए कितना बार में 10 आएगा तो 10 तो नहीं आएगा लेकिन 3 बार में 9 आएगा आपका तो कितना बच गया 1 बच गया आपको पता है कि जब एक बार point बैठाते हैं तो बार बार हम 0 ला सकते हैं फिर से 0 आएगा देखे यहां पर 10 था ना फिर से 10 हो गया 9 फिर से हमको लाना पड़ेगा तो फिर से 33 जा 9 फिर कितना बचा फिर 1 बचा that means फिर से हमारा 10 हो जाएगा और ये फिर से 9 आएगा और फिर 3 बार पढ़ना पढ़ेगा टेबल पढ़ना पढ़ेगा इसका मतलब ये है कि इसका जो आंसर आएगा 0.3333333 बहुत सार आएगा क्या आएगा? बहुत सार रिपीटिंग हो रहा है ये कभी भी टर्मिनेट नहीं होगा इसलिए ये वाला जो हमारा 1 by 3 है ये हमारा नन टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग है तो इसको हम लोग इस परकार से लिखते हैं 0.3 का बार उपर में देते हैं बार इसका मतलब ये है कि टर्मिनेट तो नहीं हुआ नन टर्मिनेट है लेकिन रिपीटिंग है तो आपको बताना है कि कौन टर्मिनेटिंग है और कौन नन टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग है तो आईए हम आपको 1 से स्टार्ट करते हैं यहां solve लिखते हैं और question number 1 को हम लोग लेते हैं copy करते हैं 31,25 तो एक तरीका है कैसे पहसानेंगे first of all हम लोग क्या करेंगे first of all हम लोग ये जो denominator है क्या denominator सबका denominator को पकड़ना है ये cut रहा है क्या ये तो 30 और ये 31,25 ये cut नहीं रहा है तो छोड़ देना है denominator को पकड़ करके हम लोगों को इसका factorize करना है 3, 1, 2, 5 इसका factorize करेंगे कितना से जाएगा 5 से जाएगा 5 से ले जाते हैं 5, 6, 30 कितना बचा 1, यहाँ चला गया 12 हो गया 5, 2, 10 तो 12 में 10 खतम 2 बचा यहाँ चला जाएगा तो यह 25 हो जाएगा 5, 5, 0, 25 आपको factorize करना तो आता ही होगा अब देखिए हम लोग क्या करेंगे फिर से 5 से ले जाएगे 5, 1, 5 यहाँ पर कितना बचा 1, 1 चला जाएगा तो 12 5, 2, 10 यहाँ पर कितना बचा 2, 5, 5, 0, 25 फिर से 5 से ले जाएगे हम लोग 5, 2, 10 और 5, 5, 0, 25 फिर से हम लोग 5 से ले जाएगे और यह 5 आजाएगा तो इसका मतलब यह है कि हम लोग यहाँ पर लिख सकते है 13 और 3, 1, 2, 5 को हम लोग यह वहला लिखेंगे कितना बचा है 5, 5 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है? तो 5 का पावर हम लोग 5 लिख सकते हैं 5 का पावर 5 क्योंकि 5, 5 कितना बचा है? 5 बचा है 1, 2, 3, 4, 5 तो इसके बदले हम लोग यहाँ पर डिरेक्ट लिखेंगे 5 का पावर 5 अब यहाँ पर हम लोगों को लिखना पड़ेगा कि It's Denominator Denominator Is Of The Form Of The Form 5m मतलब कि 5 का पावर में इसका Denominator का Factorize हो रहा है Factorization हो रहा है इस यह जो है ना 3, 1, 2, 5 यह इस रूप का है So, यहाँ से हम लोग लिखेंगे So, It is It is यह हमारा हो जाएगा Terminating It is Terminating अब इसका हम आपको खेल समझाते हैं यह Terminating का और Non-Terminating का खेल आपको समझाते हैं तो यह पहला questions बन गया तो करना क्या है my dear friends कि first of all आप यह समझ लिजे कि कैसे हम लोग जानेंगे कि Terminate होगा और नहीं होगा बिना Long Division का तो हम लोग करेंगे यह अगर यह जो Denominator दिया है ना सब में Denominator सब का हम लोग Factorize करेंगे इस परकार से और Factorize करने के बाद यहां लिखेंगे Terminating और यहां लिखेंगे Non-Terminating ठीक है तो Factorize करने के बाद अगर 2 और 5 आता है 2 और 5 सबसे पहले तो अगर केवल 2 आया Only Only 2 तो आया बहुत सारा यहां पर Power देते हैं तो यह हमारा Terminating होगा अगर केवल 5 के Power में आता है Only 5 के Power में फिर भी हमारा Terminating हो जाएगा और अगर 2 और 5 दोनों आता है इसके भी Power में और इसके भी Power में मतला कभी-कभी 2 आयगा कभी-कभी 5 आयगा मतला 2-3 बार 2 आ ऑगया और 2-3 बार 5 आगया तो चलेगा कोई दिकत नहीं या तो फिर केवल 5 आवे या तो फिर केवल 2 आवे या तो फिर दोनों आवे इसके अलावा नहीं आना चाहिए तब होगा हमारा terminating ओके और अगर 2 other than other than other than 2 और 5 अगर 2 और 5 के अलावे कोई factor आता है दो 5 को छोड़कर आप कुछ भी ले लो 3 6 7 9 13 कुछ भी आवे दो और 5 को छोड़कर के ओ जाएगा आपका non terminating ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उपर में कोई भी digit हो कोई भी digit हो अगर नीचे 0 का form हो ना जीरो का form यह से सपोच के लिए कि कितना भी जीरो हो तो आसानी से इससे डिवैड हो जाएगा थीरी जीरो काटेंगे और तीनांके बाद है तो अति उत्तम है लेकिन 2 5 के अलावा कोई और आ जाता है 7 3 9 13 इस प्रकार का डिजिट आता है तो उसको जीरो वाले फॉर्मिल आना बहुत मुश्किल हो जाता है और इसलिए वह नं टर्मिनेटिंग होता है यह खेल है तो मैंने आपको भी पहला क्वेशन बताया ठीक है फर्स्ट क्वेशन बताया और अभी हम आपको बताते हैं दो तीन क्वेशन साब बनते हुए देखेंगे और आप जो ह सहां नहीं पाएंगे ठीक है समझाने के लिए समय तो चाहिए ना ओके तो इसका डिनोमिनेटर में कितना है एट है ना हम लोग एट का सेक्टराइज करेंगे टू फोर जा टू से टू टू जा डैट मीन्स हम लोग इसको लिख सकते हैं उपर में तो सेवेंटीन है छेड़ टू तीन बार है तो दो का पावर तीन लिखेंगे ठीक है तो यह क्या मैंने आपको बताया था कि जो डी नोमिनेटर होगा उसका जब हम फेक्टराइज करेंगे या तो टू आवे केवल या तो केवल फाइब या तो टू और फाइब दोनों आवे उसके अलावे कुछ नह कि फॉर्म टू एम ओनली तो इट इस टर्मिनेटिंग टर्मीनेटिंग ठीक है यह आपका टर्मिनेटिंग हो जाएगा तो यह वाला जो काम है यह रफ वाला थोड़ा साही से लाइन खेच करके आप कर लेंगे सामने में ठीक है कोई दिक्कत नहीं है फुल माक्स मिलेगा तो question number one और second बन गया ठीक है यह और यह अब देखिए हम आपको बताते हैं यह आपको बनाना है और मेरे WhatsApp नमबर पर आपको बना करके सेंड करना है क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में WhatsApp नमर दिया हुआ था ओके आप फाइब को हम आपको बना करके दिखाते हैं फाइब को एक फाइब को बना देंगे ठीक है एक सेवन को बना देंगे एक एट को और एक नाइन को बाकी जो बच जाएगा ना वह आपको बना जी है घवरानी की जोरत नहीं है जब आप पूरा वीडियो देखेंगे बुलेंगे सर मुझे तो इतना बढ़ी है से समझ में आ गया ना कि क्या बतावें क्वेस्टन नमर फाइब है ट्वेंटी नाइन बाई थिरी फोर थिरी यह कट नहीं रहा है ठीक है तो हम लोग उशता ट्वें ट्वेंटी एट हमारे पास ब्चकिए फोर फोर इधर बचकिए और टू शिक्स बचक तो सिक्स यहां चला जाएगा तो 63 शेवन नैंजा 63 फिर 7 से जाएगा 772 यह तो हमारा स्वेंटी नाइन यह घ्री टो गोग तो हम लोग यहां पर लिग सकते हैं कि 29 ब दोनों आवे इसके अलब और कुछ नहीं चाहिए क्योंकि जीरो बनाना बड़ी मुश्किल हो जाएगा तो यह 7 आगया न यहां पर लिखना पड़ेगा कि its denominator denominator its denominator is of the form of the form of the form 7 का पावर एम ओके अधर देन अधर देन 2 & 5 मतलब की दो और पांच के अलावे कुछ और आजा रहा है शो इट इस यह हमारा क्या हो जाएगा नन टर्मिनेटिंग नन टर्मिनेटिंग नन टर्मिनेटिंग हो जाएगा ओके इतना आपको लिख देना यह आपका बनके त्यार हो गया आप भाग लगा के कभी भी देखना इस नंबर से इसको कभी नहीं आप खतम कर पाएगे रिपीट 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 होते चला जाएगा ठीक है यह कभी टर्मिनेट नहीं होगा वन बै थी जो मैंने आपको बताया ना जस्ट वही हाल यहां पर होगा तो मैंने अभी आपको question number 5 बता दिया अब आपको बताते है question number 7 तो 7 को हम यहां से ले लेते हैं question number 7 दिया हुआ है कि 129 by 2 का power 2 5 का power 7 और 7 का power 5 बहुत बढ़िया यह denominator को already factorize करके यहां पर दिया हुआ है तो factorize करने की जोरत नहीं इसको यहां पर direct हम लिखेंगे solve डिरेक लिखेंगे solve और arrow का चीन लगा करके लिखेंगे मैंने आपको बताया था कि जो denominator होता है उसके जब factorize करेंगे तो केवल 2 आना चाहिए या तो केवल 5 आना चाहिए या तो 2 5 दोनों आवे बस इससे जादा नहीं आना चाहिए लेकिन इसमें 7 आगे है 7 का पावर तब आपको पता है आपको लिखना पड़ेगा कि it's denominator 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 is of the form of the form 7 का पावर ठीक है other than other than 2 and 5 that means 2 or 5 के अलावा 7 भी आ गया है इसलिए ये क्या हो जाएगा so it is it is non-terminating non-terminating and repeating repeating ओके ये हमारा बनके त्यार हो गया ये क्या है हमारा non-terminating है भाग भी पूरा पूरा नहीं लगेगा और बार बार रिपीट होगा आप इससे भाग लगा करके देख लिजएगा बात समझ में आ गया okay तो मैंने आपको भी बताया question number seven अब आपको एट बताते हैं बहुत हीजी है इस्क्रीन सोट कर लेंगे आप और अपने कोपी में रैड़न कर लेंगे इसको हम रेज करते हैं यहीं पर हम आपको question number बताएंगे भी eight को बताएंगे क्योंकि मैंने seven बता दिया है और जो जो बच जा रहा है न question यह आप शब को बनाना है और मेरे WhatsApp नमबर पर send करना है ठीक है आप ट्राइ करें खुद से easy questions को मैंने छोड़ दिया है बाकि tough tough आला को मैंने ले लिया है six by fifteen है यहां लिखेंगे हम लोग solve तो मैं हो सकता है six by fifteen है ना two three जा और five three जा कट गया तो इसका मतलब यह two by five आ गया अब हम लोग यहां से बात करेंगे तो जो denominator है यह तो केवल पाच है एक ही बार है five है तो आपको मैंने क्या बताए था या तो two रहे या तो five रहे या तो दोनों रहे तो यहां पर केवल five है तो जा डिनोमिनेटर is of the form of the former chief of five का पावर एम यह क्या हो जाएगा हमारा टर्मीनेटिंग हो जाएगा टर्मीनेटिंग ऑके यह देखें बन गया बहुत आसानी से बन गया आपको इसके बाद हम बताना चाहेंगे question number 9 को question number 9 भी पहले काटना पड़ेगा, इसको shortest form करना पड़ेगा that means इसको convert करना पड़ेगा you have to do convert it on simplest form first of all you can observe that 7, 5 जा ठीक है, और 10, 5 जा पत समझ में आ गया तो यह आ गया 7 by 10 अब हम लोग इसको करेंगे यहाँ पर solve और आपको पता है कि पहले shortest में हम लोग कर लिए अब जो denominator है इसका हम लोग करेंगे factorize 2, 5 जा, इतना ही तो होगा ना तो उपर में 7 रहने देंगे और 10 के बदले हम लोग लिखेंगे 2 into 5 वा, कितना बढ़ी बात है बताईए मैंने आपको बताया था है या तो केवल 2 हो या तो केवल 5 हो, या तो दोनों हो तो यहाँ पर तो दोनों है तो यह जहर सी बात है कि क्या होगा यह terminating होगा कि non-terminating होगा यह तो terminating होगा यहाँ पर लिखना क्या रहता है its denominator denominator is of the is of the form is of the form 2m and 5m only only so it is terminating terminating तो देखो इस परकरसी यह बन गया बाकि कौन कौन सा questions बच गया है 1 और यह 2 यह आपका बच गया 3 questions आपके लिए छोड़ दिए यह बना करके आप send करें देखिए यह आपका terminating होगा क्योंकि 2 और 5 है के बल ठीक है बाकि ओ आप बताईए है ना और यह आप बताईए इसके बाद अब हम लोग चलते हैं question number next question number second given है write down the decimal expansion क्या लिखना है decimal expansion लिखना है of those rational numbers उन सारे rational numbers का question number one में given है which have terminating decimal expansion question number one में जो 10 questions थे 10 questions थे बताना था कि कौन terminating है और कौन non-terminating है तो जो terminating है उसका भाग लगा करके डिभाइड दे करके जो decimal expansion आएगा वो आपको लिखना है इसमें से तो 10 में से 6 that means 6 questions का जो decimal expansion है और terminating है that means पूरा-पूरा भाग लगता है 1, 2, 4, 6, 8, 9 ये पूरा-पूरा भाग लगता है तो आपको भाग लगा करके decimal expansion बताना है तो ये थोड़ा बड़ा है ये आपको करना है ठीक है क्योंकि 31, 25 से divide करना है 31 को छोटा वला हम आपको बता दता है इसलिए क्योंकि जगा कम है ठीक है तो question number second को हम लोग यहां से उठाते है 17 by 8 है तो हम लोग क्या करेंगे कि 8 से divide देना है कितना में देना है 17 में देना है तो 8 का table पड़ यह कितना बार में 17 आएगा 2 बार में 16 आएगा बचेगा कितना 1 point देंगे 0 आ जाएगा 8 1 जा 8 कितना बचेगा 2 point दिया हुआ है फिर से 0 8 2 जा 16 कितना बचा 4 बचा हमारा point दिया हुआ है फिर से 0 8 5 जा 40 ठीक है 0 0 आ गया फोटी में 40 जाएगा तो 0 तो यह देखिए terminate हो गया that means पूरा पूरा भाग चला गया तो इसका जो decimal expansion होगा होगा हमारा 2.125 आएगा 2.125 ओके यह वाल आ गया ठीक है यह rough कारी करना आपको rough योग है तो इसको sad means पर करसे यहाँ पर भाग लाका लेंगे और यहाँ पर आप answer लिख देंगे तो 2 वाल मैंने आपको बता दिया अब मैं आपको बताता हूँ एक और और यह है कि 8 को हम आपको बता देते हैं first of all हम लोग question number 8 को write down करेंगे कितना है 6 by 15 है तो आपको पता होना चाहिए कि यह कट रहा है 6 by 15 है ना 2 3 जा और 5 3 जा इसका मतलब यह आ गया 2 by 5 हम लोग यहाँ पर इस तरह से करके 5 से हम लोग debate दे लेंगे 2 को भाग तो नहीं लग रहा है न तो 0 देखें पॉइंट देंगे तो यहाँ पर 0 आ जाएगा अब 5 4 जा 20 देखें पूरा-पूरा terminate हो गया पूरा-पूरा भाग लग गया और जो decimal expansion आया वह आया हमारा यहाँ पर 0.4 तो यह हमारा आंसर होगे ओके तो इस परकार से सबका आपको बना के दिखाना है एक और है question number 9 35 by 50 है तो यह भी आप ही को करना है हम केवल question number 2 को करके दिखाए और 8 को करके दिखाए कि इसमें करना कुछ नहीं है बस decimal का भाग लगाना है डिवाइड करना है ठीक है तो यह आप खुद करेंगे question number 3 given है the following real numbers यह जो real numbers दिये हुए है have decimal expansion decimal expansion में दिये हुए है as given below in each case decide whether they are rational or not हमें decide करना है कि यह rational है यह तो फिर नहीं है rational है if they are rational and of the form P by Q अगर यह rational है और P by Q के form में है what can you say about the prime factors तो आप जो rational है P by Q के form में है उसके Q के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे Q का जो factor होगा वो क्या होगा तो question first में दिया है 43.12345 शे 9 तक दिया है second number में है 0 देकर के point 1 2 1 0 के बाद फिर 12 2 0 के बाद 12 3 0 के बाद 4 0 के बाद हर बार 0 बढ़ रहा है और यह dot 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 लगा हुआ इस questions में second में ध्यान से देखेगा आप और third number में 43.1239 तक है यह और बार लगा हुआ है इसका मतलब यह क्या है हम लोग अभी समझेते तो यह वाला जो number है आपका point तक तो भाग गया है लेकिन 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तक जाते जाते पूरा पूरा divide हो गया है that means यह terminate हो गया है इसलिए यह हमार हो जाएगा rational number तो first का answer लिखेंगे आप rational ठीक है क्योंकि यह पूरा पूरा भाग लग गया है point तक जाने के बाद और इसका जो P by Q का form होगा तो जो Q का factor होगा वो होगा आपका prime factors of Q will be either 2 or 5 और both only या तो इसके factor में केवल 2 होगा या तो फिर केवल 5 होगा या तो फिर दोनों होगा 2 और 5 दोनों होगा क्योंकि जिसका denominator या तो 2 होता है या तो केवल 5 होता है या तो 2 और 5 दोनों रहता है इतना ही अगर रहता है तो पूरा पूरा भाग चला जाता है और अगर 2 5 के अलावे कोई और घुज गया तो पूरा पूरा भाग नहीं जाता है और repeating होता है बढ़ियां से समझा है, तो यह आपका rational number हो गया, और prime factor क्या होगा, या तो 2 होगा, या तो 5, या तो फिर 2 होगा, second number को हम लोग देखते हैं, देखी यहाँ पर, 0 देकर के point है, उसके बाद 12 है, 0, 12, 00, 00, 00, 00, 00, 12, 12 तो आ रहा है, लेकिन हर बार 1, 0 बढ़ के आ रहा है, तो यह repeat भी नहीं है, पहला बात तो यह non-terminating है, भाग लगे गहीं नहीं, और साथी साथ repeating भी नहीं है, non-repeating है, क्योंकि repeat कहां से होगा, 12 तो आ रहा है, लेकिन हर बार 1, 0 बढ़ के आ रहा है, पहले 1-0 के बाद 12, 2-0 के बाद, 3-0 के बाद, 4-0 के बाद, तो यह कभी रूखते रूखेगा नहीं, solve भी नहीं होगा, तो यह rational number है ही नहीं, P by Q की रूप में यह नहीं होगा, तो यह हो जाएगा हमारा not rational, that means irrational number हो जाएगा, यह rational number यह है, लेकिन यह पूच्छा नहीं है, कि rational लिखना है आपको, लेकिन यह बस बताना है कि rational है कि नहीं, तो यहाँ पर इतने लिखेंगे तो काम चल जाएगा, यह भी लिख देंगे तो कोई दिकत नहीं है, अब question number 3 को हम लोग देखते हैं, यही questions यहाँ भी है, आप ध्यान देंगे आप, 43.123456789 तक दिया हुआ है, यहाँ बार नहीं था, यहाँ पर बार दिया हुआ है, तो यहाँ जाब बार नहीं था, इसका मतलब हम यह समझे, कि 9 तक जाते जाते जो cessful तो जीरो आ गया होगा, लेकिन यहाँ पर जो बार दिया हुआ, इसका मतलब हमें यह समझ में आया, कि 0 cessful नहीं आया होगा, जो remainder होगा, और cessful नहीं आया होगा, 1 से 9 तक यह बार बार repeat होगा, repeating चलेगा, non-terminating तो यह भी है, non-terminating तो यह भी है, लेकिन repeating है, तो यह rational हो जाएगा, जब non-terminating और non-repeating रहेगा, तब वो आए rational होता है, तो यह हो जाएगा हमारा rational number, और जब यह p by q के form में आएगा, तो जो prime factor होगा q का, या तो 2 होगा, या तो 5 होगा, या तो फिर 2 नहीं हो सकता है, दोनों तो नहीं होगा, बिल्कूल भी नहीं होगा, दोनों होता न, तो यह बार कभी नहीं लगाना पड़ता, या तो 2 होगा, या तो 5 होगा, दोनों कभी नहीं होगा, ठीक है, तो यह इस परकार से हमारा, जो exercise 1.4 है, class 10 का, math का यह पूरा खतम होता है, अगर आपको विडियो अच्छा लगे, तो like करिए, subscribe करिए, share करिए, और comment करना ना बोले, thank you very much.